आप सबका सबकते हैं मेरे यूट्यूब चैनल इला और नाटिया में आथका मारा टॉपिक है डिया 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 सब्सक्राम 10 टर्नार थेरी मौक्टिश नमबर 20 जिसके पहले भी हमने एक से लेकर 19 तक के मौक्टिश आपको सॉल्व करके दिया है नरे चैनल पर पर इस पार्ट के डिस्क्रिप्शन में आपको दिख जाएगा हाँ से चेक कर सकते हैं और जितने भी पार्ट में हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं अरे क्लास के क्वेश्चन हम पीडिया के तौर पर लिंक दे देते हैं डिस्क्रिप्शन में हाँ से चेक कर सकते हैं और इस एक ब्लाक को लगातर एक ब्लाक के बाद दूसरे ब्लाक में निश्पादित करता है तो इसका एंसर है अक्षे गति की पाच इस्तिती जो माइकरन इस्तर पर इसके लिए किस विदी का उपएक किया जाता है यही कुछा गाए तो पहला अक्षे गति की पाच इस्तिती अक्षे गति की पाच इस्तिती के लिए किस विदी का उपएक किया जाता है तो इसके एंसर है अप्षे नमर भी नेर्मेल लखेत में से कौन सा कोड रैपिट ट्रावल्स के लिए उपएकत है तो इसके अंसर है अप्षे नमर ए जी डबल जीरो इसके अंसर है option number B, G41, next question, which one of the following M code is suitable for spindle rotation stop, name market में से कौन सा M code spindle stop के लिए उपएकता है, एक question में पूछा है, इसके लिए पहला option M05, दूसरा M03, तूसरा M06, चौथा option M04, तो जैसे question में पूछा गया थे कि, name market में से कौन सा code spindle rotation stop के लिए उपएकता है, तो इसके answer है, option number A, M05, इसी तरह के regular class के लिए मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को दबाए, ताकि मेरी वीडियो की notification आपको time पर मिलते रहे, और इसी तरह के regular class हम आपको exam होने तक continue करवाएंगे, next question, what is the indication of aim, तो इसक्रीन पर आपको एक diagram दिखाए दे रहा है, जिसमें aim letter दिखाए दे रहा है, तो इस aim letter का meaning क्या है, इस diagram में यह question में पूछा है, इसके लिए पहला option है machine zero point, दूसरा बार zero point, तिसरा tool zero point और शेहता option machine reference point, तो जैसे question ने पूछा गया थे कि screen पर दिखाए गया है, जो aim आपको लेटर दिखाए दे रहा है, इस aim का meaning क्या है, job drawing में, तो इसके answer है, option number A, machine zero point, machine का zero point, aim के सायता से दिखाए गया है, next question, what is the indication of aim, तो इस diagram में आपको एक job का diagram दिखाए दिखाए दे रहा है, जिसके center point पर aim से दर्शाए गया है, लेटर से, तो इस aim letter का meaning क्या है, इस diagram में यह question में पूछा है, इसके लिए पहला option machine zero point, दूसरा work with zero point, तिसरा tool zero point और चाहुत option machine reference point, तो जैसे question में पूछा गया है, इसके नपर दिखाए गया job diagram में, जो center line के उपर aim दिखाए गया, इस letter का meaning क्या होता है, तिसके answer है, option number D, machine reference point, next question, which point is any CNC machine the position measuring system has a starting point to each axis, जैसे question में पूछा गया है, किसी भी CNC machine में किस बिंदू पर इस्तितिम आपने की प्रणाली का प्रतेक आक्ष पर एक प्रारंबिक बिंदू होता है, इसके लिए पहला option है, work zero, दूसरा tool geometrical value, तिसरा machine zero, और चाहुता है reference mode, तो question में पूछा गया है, किसी भी CNC machine में किस बिंदू पर इस्तितिम आपने के प्रणाली का प्रतेक आक्ष पर एक प्रारंबिक बिंदू होता है, तो इसके answer है, option number C, machine zero point, next question, which channel the following CNC control system are used on CNC machine, नेर्मिन रिखित में से CNC नियंतर पुरानी का प्रणाली का प्रयोग CNC machine पर किया जाता है, जो question पूछा गया है कि CNC machine में जो control system use किया जाते हो, कुन सा होता है, कुछा ने पूछा है, इसके लिए पहला option, Siemens and Fanook, दूसरा, Adopt Reader and Microsoft, तिसरा, Excel and MS PowerPoint, चौथ आप्षन, MS Office only, तो question पुछा गया था कि CNC machine में control system कौन सा use किया जाता है, तो इसके answer है, option number A, Siemens and Fanook, Siemens and Fanook का ही उपएक CNC machine में control system के रुप में उपएक किया जाता है, next question, what is the indication of the z-axis in the CNC lathe machine, एक CNC lathe machine में z-axis का meaning क्या होता है, यही question में पूछा है, इसके लिए पहला option है, the length of the component मतलब job की लंबाई, तो दूसरा option है, the center axis of the component मतलब job की center axis, तो तीसरा option है, the radius of the component मतलब job का radius point, तो जैसे question है, पूछा गया था कि CNC machine में जो z-axis होता है, CNC lathe machine में उसका meaning क्या होता है, वो क्या दर्शाता है, तो इसके answer है, option number is the length of the component, मतलब z-axis जो आपकी लंबाई को दर्शाता है, next question, which cutting tool has the ability to withstand various cutting forces during machining, मशिनिंग के दर्ण किस cutting tool में वीविन ने cutting force का सामना करने के शमता होती है, जो question ने पूछा है, इसके लिए पहला option है, toughness, दूसरा hardness, तिसरा bitterness, और शोता है softness, तो question ने पूछा गया था कि, जैसे के question ने पूछा कि, मशिनिंग के दर्ण cutting tool में कुन सा गून होता है कि, जो वीविन ने cutting force का सामना करने के लिए शमता होती है, इसके answer है, option number A, toughness, next question, what is G, in ISO standard for specifying tool inserts एक code दिया गया है, तो जैसे question ने पूछा गया है कि, जो question में एक code दिया गया है, इस code में जो G का उपए किया गया है, ISO standard के इसाब से, तो इस G का meaning क्या होता है, यह question ने पूछा है, इसके लिए पहला option है, geometrical features, दूसरा relief angle, तिसरा shape of the insert, और 14 tolerance, जैसे question में पूछा गया थे, कि, जो code दिया है, C, N, M, G, 120, 408, इस code में जो G का उपए किया गया है, इसका meaning क्या होता है, यह question ने पूछा था, तो इसके answer है, option number 8, geometrical features, next question, what property has the ability to retain hardness under serve working condition, condition, काठोर कार्या पूरस्तिति में काठोरता को बनाया रखने की समता की material में होता है, यह question में पूछा है, इसके लिए पहला option है, toughness, दूसरा hardness, तिसरा softness और 14 विटलनेस, तो जैसे question में पूछा गया थे, which property has the ability to retain hardness under serve working condition, तो इसका जो answer है, option number B, hardness, next question, इस types of tool material is non-metal, कुणसा किस पर करकी tool material अधातु होता है, इसके लिए पहला option high speed steel, दूसरा carbon steel, तिसरा state light और 14 diamond, तो जैसे question में पूछा गयाते की कुणसे tool material non-metal होता है, तो इसके answer है, option number D, diamond, next question, what is T in ISO standard for specifying tool insert, जैसे question में एक code दिया गया है, TNMG12048, तो इस code में जो T उपए किया गया है, T का मेनिंग क्या होता है, यह question में पूछा है, इसके लिए पहला option है, diamond shape, दूसरा triangular shape, तिसरा square shape और 14 rectangular shape, जैसे question में पूछा गया है, जो एक code दिया गया है, TNMG12048, इस code का ISO standard के सबसे T का मेनिंग क्या होता है, यह question में पूछा था, तो इसके answer है, option number B, triangular shape, triangular shape cutting tool का दर्शाने के लिए T के सबसे दर्शाय जाता है, कोड में, next question, what is the clearance angle for a boring bar tool used in CNC machine, CNC machine में जो बोरिंग टूल यूज किया जाता है, इसका clearance angle कितना होता है, यह question में पुछा है, इसके लिए पहला option है, 5 degree, दूसरा 60 degree, दूसरा 8 degree और 14, 9 degree, तो जैसे question में पुछा गया है, कि CNC machine में उपएक होने वाले boring tool का clearance angle कितना होता है, तो इसके answer है, option number B, 7 degree, next question, what is the name of the part mark X, तो इसक्रीन पर आपको एक diagram दिखाए गया है, इसमें X के रुप में दिखाए गया, part का नाम हमें पैचान ना है, जो question में पुछा है, तो इसके लिए पहला option है, flange, दूसरा adapter, तिसरा shank और चोथा reaction nor, तो जैसे यहाँ पर आप देख सकते, इसक्रीन पर एक diagram दिखाए गया है, जो CNC machine में cutting tool के इसाब से उपए किया जाता है, या इस पर cutting tool को लगाए जाता है, तो इस part में X के रुप में दिखाए गए part का नाम क्या है, या इस question में पूछा है, तो इसका answer है, option number be adapter, जो आपके screen पर X के रुप में दिखाए गए part है, इस part का नाम है adapter, next question, which offset has to be taken to make the tool move with reference to the job in the CNC machine, कोशन ना पूछा गए कि CNC machine में job के संधर्व में tool को move करने के लिए कौन सा offset लेना पढ़ता है, एक question ना पूछा है, इसके लिए पहला option है, work offset, दूसरा जामेटरिकल offset, तिसरा VR offset, चौथा है tool offset, तो जैसे question में पुछा गया था कि CNC machine में job के संदर में tool को move करने के लिए कौन सा offset लेना पड़ता है तो इसके answer है option number A work offset next question what is the shape of the tool insert for letter L L lecture के लिए tool insert का आकार कैसा होता है यह question में पुछा गया है जैसे L अगर दिखाए गया तो इस L letter का cutting tool का आकार का होता है rectangle दूसरा x square तिसरा round और चौता है triangular तो जैसे question में पुछा गया था कि L lecture के लिए tool insert का आकर कैसा होता है तो इसका answer है option number A rectangle next question what is the name of the part mark X तो इसके लिए पर आपको एक diagram दिखाए देरा है job का इसमें जो X के रुप में दिखाए गया part है इस part का नाम क्या है यह question में पूछा है इसके लिए पहला option है tool post दूसरा work rest तिसरा chasing rest और शोगता option is chaser तो जैसे question में पूछा गया था कि इसके लिए पर दिखाए गया X के रुप में part का नाम क्या है तो इसके answer है option number C chasing part तो यह जो आपको दिखाए इधर X के रुप में यह हमारा chasing part है next question what is the name of the tool angle as X इसके लिए पर एक cutting tool का diagram दिखाए गया है जिसमें X के रुप में इस angle को दिखाए गया है तो इस angle का नाम क्या है यह question पूछा है इसके लिए पाइला option approach angle दुसरा cutting angle तिसरा top रेक negative angle और चोथा side rake angle तो जैसे question में पूछा गया है तो इसके रुप में दिखाए गया angle कुन सा है तो इसके answer है option number C top रेक और फिर negative angle next question what is the name of the part throwaway tip tool holder mark X तो यह इसके पर आपको throwaway tip tool holder का diagram दिखाए दिखाए दे रहा है इसमें जो X के रुप में जो देख सकती के रुप में इस part को दिखाए गया है इस part का नाम क्या है यह question में पूछा है तो इसके लिए पहला option है chip breaker दूसरा seam तिसरा holder और चोथा insert तो जैसे question पूछा गया था कि throwaway tip tool holder में X के रुप में दिखाए के part का नाम क्या है तो इसका नाम है option number D insert यह जो आपको दिखाए जारे यहारा insert है जिससे cutting किया जाता है job क्यूप पर next question which parameter is decided by the contour to turn the tool holder tool holder को गुवाने के लिए contour दूबार कौन सा parameter तई किया जाता है इसके लिए पहला option है tool holder style दूसरा insert type तिसरा shunk height और चवता है insert clamping method तो जैसे question पूछा गया था कि tool holder tool holder को गुवाने के लिए contour दूबार कौन सा parameter तो ही किया जाता है तो इसका answer है option number B insert type next question which tool material is quite brittle and has a low bending strain कुणसा पूपकरन material मतलब cutting tool का material काफी भंगूर और कम जुकनी की ताकत है कुणसे cutting tool में इसके लिए पहला option है ceramics दूसरा high speed steel तिसरा carbide और चवता है carbon steel तो जैसे question पूछा गया थे कि कौनसा cutting tool में काफी भंगूर और कम जुकनी की ताकत होती है तो इसका answer है option number A ceramics next question which tool material is suitable for cutting very hard material such as glass non-ferrous metal plastic काच, aloha, धातू, plastic जैसे कटोर समगरी को काटने के लिए कौनसे cutting tool material को पोई किया जाता है जो question पूछा है तो इसके लिए पहला option है ceramics, दूसरा diamond, तिसरा carbide और चवता stelite तो जैसे question पूछा गया थे कि काच, aloha, धातू, plastic जैसे कटोर material को काटने के लिए कौनसे cutting tool material को पोई किया जाता है तो इसका answer है option number B diamond next question which types of index cable insert is used for parting or cutting purpose on lathe lathe पर parting or cutting के उद्देशय से किस परकार के index के बाल insist को पहर किया जाता है इसके लिए पहला option है boring insert, दूसरा threading insert, तिसरा high cut of insert और चॉता है groving insert Counselor जैसे कूछा गया थे कि lathe machine पर cutting और 만나 Gr guilty के उद्देशय से किस परकार के index के बाल aun 90 को पहर किया जाता है तो इसका एंसर है, option number C, cut off insert, next question, what is the purpose of turret head on CNC lathe machine, CNC lathe machine में turret head का क्या उद्देश है, यही question में पुछा गया है, इसके लिए पहला option है, it hold the workpiece, मतलब job को पकड़ने के लिए, दूसरा option, it hold the cutting tool, मतलब cutting tool को hold करने के लिए, यह फिर तीसरा option, it support for lengthy workpiece, मतलब लंबे job को support देने के ल है, workpiece को guide करने के लिए, तो जैसे question में पुछा गया था कि CNC machine में turret head का होद्देश है, तो इसका answer है, option number B, it hold the cutting tool, cutting tool को पकड़ने के लिए turret head का उपए किया जाता है, CNC lathe machine में, next question, which one of the following code is suitable for grooving operation, grooving operation करने के लिए, कौन से code का उपए किया जाता है, जो question में पुछा है, इसक इसरा G21 और 14 जी 75, तो जैसे question में पुछा गया था कि कौन सा code का उपए किया जाता है, grooving operation के लिए CNC machine में, तो इसका answer है, option number D, G75, next question, what will be displayed on the screen while simulation, simulation के दारन screen पर क्या पुरदर्शित होता है, यही question में पुछा गया, इसके लिए पहला option, entire part program, मतलब पूरे part का program दिखाए द मतलब, job का जो graph होता है, कि कितना, हमने cutting किया, कितना बाकिया, पूरा graph दिखाए देता है, यह फिर तिसरा option है, work of setting detail, मतलब, job का setting detail दिखाए देता है, यह फिर चवता option है, all tool geometrical value, मतलब, पूरे cutting tool का geometrical value दिखाए देता है, तो जैसे question पूछा गया था, कि simulation के दोरन screen पर क् answer है, option number B, graph of the component, मतलब, job का graph दिखाए देता है, कि कितना हुआ है, कितना नहीं, यह फिर दूसरा option है, input value in inches मतलब, पूरे माप inch में, फिर तिसरा rapid traverse, यह फिर शहता है, cutting tool, the cutting tool has to travel in x axis and y axis, मतलब, cutting tool travel करते है, x axis और y axis पर, तो जैसे question पूछा गया कि, जो code दिया है, g71, तो g71 code का उद्देशी का होता है, तो इसके answer है, option number D, the cutting tool has to travel in x axis and y axis, मतलब, cutting tool, x axis और y axis के उपर travel करता है, तो इस तरह से, आसके class, जो हमारा था, इस class में हमने आपको CNC machine के important 13 questions, 30 questions solve करके दिया है, और इसी तरह के regular class के लिए मेरे चैनल को subscribe करके, बेल आइकन को दवाए, ताकि मेरे वीडियो की notification आपको time पर मिलते रहे, और वीडियो अच्छे लगे तुमारे चैनल को subscribe करे, share करे और like जरूर करे,